इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Sazo 1000 mg tablet एक दवा है जिसका उपयोग जोड़ों की विभिन्न सूजन संबंधी स्थितियों यानी कि संधिशोथ, सोरियाटिक गठिया, एंकिलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस, त्वचा यानी कि सोराइसिस और आंत्र यानी कि अल्सरेटिव कोलाइटिस, क्रोहन रोग के इलाज के लिए किया जाता है। Sazo 1000 mg Tablet को भोजन के साथ लेना बेहतर होता है। यह आपको खराब पेट को रोकने में मदद करेगा। इसका अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए आपको इसे नियमित रूप से और एक ही समय पर प्रतिदिन लेना चाहिए। अपने चिकित्सक द्वारा अनुशंसित अनुसार इसे लेते रहें और बेहतर महसूस होने पर भी खुराक पूरी करें। इसे खूब पानी के साथ लेने से किडनी स्टोन जैसी किडनी की समस्याओं से बचने में मदद मिल सकती है। इस दवा का उपयोग करने से कुछ सामान्य दुष्प्रभाव हो सकते हैं, जैसे मतली, सिरदर्द, भूख न लगना, उल्टी, दस्त, वजन कम होना और गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल परेशानी। यदि इनमें से कोई भी दुष्प्रभाव समय के साथ ठीक हो जाता है या बदतर हो जाता है तो आपको अपने डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। आपका डॉक्टर इन लक्षणों को कम करने या रोकने के तरीकों में मदद कर सकता है। यह सुनिश्चित करने के लिए कि दवा आपके लिए सुरक्षित है, इस दवा को लेने से पहले अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या आपको अपने हृदय, गुर्दे या यकृत में कोई समस्या है। इसके अलावा अपने डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं। आपका डॉक्टर आपके गुर्दे और यकृत के कार्यों और रक्त घटकों की जांच के लिए नियमित रक्त परीक्षण की सिफारिश कर सकता है। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली माताओं को दवा लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।